अब नमस्ते सश्चेकल गाईज अगर आप ट्रेन में सफर करते हो तो आपको यह वीडियो देखनी बहुत ही ज़र्द ज़रूरी है क्योंकि राजदानी और शिताब्दी ट्रेनों में अभी जो खाना मिलता है वो महंगा हो सकता है और अभी कितना मिलता है और महंगा कितना ह हो सकता है हम आपको बताएंगे पर उससे पहले अगर आपनी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए जिसकी वज़से आप और हम साथ में चुड़े रहें और आप तक हम नहीं नियूज लेकर और आपको अलग लग तरीके से खाना मिलता और पहले भी काफी टाइम पहले भी इस खाने की जो गुनवता थी उसमें काफी ज़रा कंप्लेंस आती थी क्योंकि अगर आप वहां का खाना खाते हो तब काफी ज़रा प्रॉब्लम्स वगरा रहती है तो काफी सार लोगों ने के इसके कंप्लेण भी की ति अधिकारियों इसको क्या किया था कं कर दिया था और उसको जो खार्ने के ज़िंवता시 Chris थी उसको काफी अच्छा सुधार लेकर आए और उसके जितने quantity में वो बनता है उससे भी उसको कम कर दिया था कि at least उसका जो खाने का टेस्ट वो ज़ादा बैटर बनाया जाए तो अभी वो सब चीज़े चल रहे थी पर उसके बाद जो train के अधिकारी है उन्होंने अभी board अधिकारियों से demand की है उन्होंने एक प्रस्ताफ रखा ह है कि अभी जो खाना है वो उसके चलते हुए आपको कम से कम 40 रुपया खाने के उपर बढ़ारा चाहिए क्योंकि मेहंगाई बहुत ही जादा बढ़ गई है और उसके उपर हमारे पांच दिन का पांच दिन का वहां पर अगर कोई train बुक करता है तो पांच दिन का मैनी उस साल में अभी तक उसका जो खाने का रेट है वो अभी तक नहीं बढ़ा है पर अब भी बहुत जल्दी जैसे कि अगर मैं आपको बताओं कि शेताबदी ट्रेन और राज़तान इस ट्रेन में अगर आप खाना लेती हो तब एक प्लेट आपको खाने की कम से कम 112 रुपे की प पड़ेगा दूसरे लोगों को भी इसका साथ देना पड़ेगा और इससे अच्छा है कि अगर उनको यह पैसा बढ़ा दिया जाए और जो खाने के गुनवता है जिसमें काफी लोग इतना जादा बोलते कि अच्छा नहीं है उसकी वजह से खाना खाने का गर रेट बढ़ करके जरूर बताईए कि आपने किस तरीके का खाना खाया वो खाना अच्छा था क्या वो खाना बस ऐसी था जो क्योंकि काफी जादा चेंज किया अगर आपने रिसेंटली अभी ट्रेन में सफर किया है तो और अगर इस चीज से आपको सही लगता है कि इनोंने बढ़ा के स अगर ये खबर आपको पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक करें चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स पर वाचिंग एचजे नियूज